हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं राजसरकार की रास्ता खोलो अभियान की पोल खोलने वाली ये सच्चाई बाड मेर जिले की पंचाय समिती बाईतू की ग्राम पंचाय जाक की डिलाई या फिर यू कहें की लापरवाही का खामियाजा इसे ग्राम पंचायत के किरपाणियों मेगवालों की दाणी में रहने वाले दलित परिवार भुगत रहे हैं और जिमेदान तमाश बीन बने हुए है 2006 में पहली बार हुई थी स्विकिर्ट ग्राम पंचायत मुख्याले जाग के बाबा राम दे मंदिर के किरपाणियों मेगवालों की दाणी तक ग्रेवल सड़क की प्रतम स्विकिर्ती वर्ष 2006 में जारी हुई स्विकिर्टे के पस्ट्राद बाबा रामदे मंदिर के सीरे सी सडक निर्मान का कार्य शुरू हुआ जो कुछी दूरी पल ले जाकर विवात के नाम पर बंद कर दिया गया वर्ष्ट 2012 में जिला परिशद ने एक बार फिर जाक मोखाब रोट से बाटाडा जाक सरहत तक नाम से स्विकिर्ट जारी की इस सडक के बनने से किरपाणियों मेगवालों की दाड़ी जूट रही थी लेकिन ग्रेवर निर्मान के दोरान ही लोकेशन डाइवर्ट कर दी जिस अप्रिल 2019 से शुरू कर 6 मा के बीतर पूर्ण करने के कारे आदेश दिये लेकिन यह कारे अभी भी पूर्ण नहीं हुआ है जिसके चलते किरपाणियों मेगवालों की दाणी सडक सविधा से वंची थे हमने सड़ निर्माने कारे पूर्ण करने के लिए सेक्ड़ बार परि जाक निर्माने की तयारी में है 500 मीटर तक सड़क निर्मान में अब कोई बाधा नहीं है पहले कुछ असर में थी जिसके चलते काम नहीं हो सका लेकिन अब 2-4 दिन में मुर्ण डालकर ग्रेवा सड़क कर निर्मान करने की तयारी है जल्द ही सड़क बन जाएगी नकता रा ग्राम विका सदिकारी ग्राम पंचाय जाक जागरू टीवे के लिए बाड मेल से ठाक राम एगवाल की रिपोर्ट